इन स्टेडी में बच्चों का रीच बहुत जादा है बच्चा इन नमबर आफ सोर्स से बीडियो, कंटेंट, नोट्स, पीडिये डाउनलोड कर लेता है फिर कन्फ्यूज होता है फॉलो किसको करें क्योंकि एक ही टॉपी के सारे नोट्स उसको डिफरेंट लगता है लैंगवेज, सिक्वेंस और बच्चा फर्स टाइम पड़ रहा होता इसलिए तो आपको ये बलंडर मिस्टेक नहीं करना है आपको पहले सोर्स वेरिफाई करना है सोर्स वेरिफाई करने के तीन मेथर्ड है आप पहले ये देखें जो टीचर आपको पढ़ा रहा है उसका एक्स्प्रेंस किता है टीचर ने पास्ट में नमबर आफ सेलेक्शन किते दिये हैं और सीनियर्स और सेलेक्टेड बच्चों का रिव्यू लीजे आप फिर आप टीचर को सेलेक्ट करें उसको ब्लाइंटली फॉलो करें जो कंटेंट दे रहा है उसको मैक्सिमम रिवाइस करें मिनिमम सोर्स और मैक्सिमम रिवीजन स्टैटजी को आप फॉलो करें आप सक्सेस्प्ल हो जाएंगे नहीं तो कभी भी आपका topic और chapter complete नहीं होगा backlog में आप चलते रहेंगे